तो गाइस वेल्कम बैक टो वर चैनल सी रोट इंफिनिटी आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी NBA 2 के मुवाइल एप में प्रोब्लम आ रही है कि लिखर है प्रिपेरिंग टू डाउनलोड रिक्वाइड असेस्ट ऐसा कुछ लिखा रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे वीडियो में पताऊंगा तो इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए कुछ स्टैप जनको फोलो किजेगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्फ हजाएगी सबसे पहले रिजन जा लेते इस प्रॉब्लम का तो यह प्रॉब्लम आती है अगर आपके डिवाइस में नेट करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें अपने डिवाइस की सेटिंग है उसको उपन कर लेना है तो डिवाइस की सेटिंग को उपन करने के बाद हमें यहां पर जाना है सिम कार्ड एंड मोबाय नेटवक वाले section पे तो यहां पर आने के बाद एक जिस SIM पर आपने रिचार्ज करवागा उस पर क्लिक करने है उस पर क्लिक करने के बाद यहां पर option होगा SS point names का तो इस पर क्लिक कर देने है इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर select कर लेने, वो select करने के बाद हमें क्या करने है, हमें mobile network पर जाने, mobile network पर आने के बाद, इसको automatic पर ही रहने दीजीगा, इसको automatic पर रखने के बाद हमें क्या करने है, यहां से back आ जाने, और advanced setting वाले section पर आ जाने, तो यहां पर advanced setting वाले section पर आने के बाद, हमें सबसे पहले तो mobile network diagnosis का तो यहां से आप अपने internet connection की speed है उसको check कर सकते हो तो आपको एक बार check कर लेना है कि आपकी internet connection की speed है वो stable है या नहीं क्यूंकि बहुत सहरी case में यह problem internet connection की वजह से आती है तो आपको एक बार अपने internet connection की speed को check कर लेना है उसके बाद क्या करना है उसके बाद connection and sharing में जान हम एक बार आपनी डिवाइस को री स्टार्ट करना है और रिस्टार्ट करने के बाद 5 मिनिट बाद एक बार ट्राय किजेगा आपकी प्रॉब्लम है वो वे सॉल्व जाएकी तो वीडियो पिसंदा है वीडियो का लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें